हेलो गाइस, राधे राधे, कैसे हो आप? I hope आप सब ठीक होंगे। ड्रेस बनाएंगे बहुत ही इजी और आसान तरीके से। पूरे वीडियो में मैंने नाप लेकर स्टेप बाय स्टेप बाय बताया। यहाँ पे मैंने बिना नेफे वाला बनाया गाइस, तो कुछ नया तरीका है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने छः नंबर के कान्हा जी को ये ड्रेस पहनाया है। तो ये ड्रेस आपको कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और ज़्यादा पसंद आए तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो ये ड्रेस हम पाँच, छः और सात को आसानी से पहना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सीपी सितारे का नेट का कपड़ा लिया है और साथ में कॉटन का कपड़ा लिया है और साथ में हम रिबन का यूज़ करेंगे। बहुत ही सिंपल और इजी तरीका आपको बताऊंगी गाइस। तो इसकी लंबाई है फोर्टी थ्री इंचज़ और चौड़ाई इसकी थ्री इंचज़ है। कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से घेरा बना सकते हैं गाइस। अब नीचे हम इस तरह से कॉटन का अस्तर का यूज़ करेंगे और इस तरह से रिबन से हम पाइपिंग बनाएंगे गाइस। बहुत ही इजी तरीका है। रिबन के बीच में हमें इस कपड़े को रखना है और यहाँ पे पाइपिंग बना लेना है। सिंपल, कुछ भी नहीं करना है। इस तरह से सिलाई करने से हमें कपड़े को मोड़ना नहीं पड़ेगा, तो साथ में ही हमारा कपड़ा भी बैठ जाएगा और कवर सिलाई भी हो जाएगी और पाइपिंग भी बन जाएगी। अब हम दोनों किनारों पर इस तरह से डबल फोल्ड करके टिच कर लेंगे, तो ये पूरा कवर सिलाई हो जाएगा गाइस। अब हम प्लेट्स लेंगे, तो कुछ इस तरह से डेढ़ डेढ़ इंच के प्लेट्स लेने हैं। प्लेट्स हमें नज़दीक नज़दीक रखने हैं। प्लेट्स हमें Laddu Gopal जी के कमर के हिसाब से लेने हैं। समझ में ना आए तो बीच बीच में आप नाप करते जाइए और कमर के हिसाब से प्लेट्स बनाइए। तो बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है गाइस, एक भी झोल नहीं पड़ेगा। पूरी फिनिशिंग के साथ हमारी प्लेट्स हो जाएगी। तो गाइस देखिए हमारी प्लेट्स हो गई है। एक्स्ट्रा जो ऊपर का टेढ़ा मेढ़ा है कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे ताकि नेफे की फिनिशिंग अच्छी आए और डोरी भी हमारी अच्छी तरह से खिसके। पर हम यहाँ पे डोरी नहीं बनाएंगे, यहाँ पे रिबन का ही यूज़ करके हम डोरी बना लेंगे ताकि हमें नेफे की ज़रूरत ना पड़े। तो कुछ इस तरह से डबल फोल्ड करना है। रिबन के बीच में हमें इस कपड़े को इस तरह से बिठाना है, फिर टिच कर लेना है। तो बहुत ही इजी तरीके से हमारी यहाँ पे सिलाई भी हो जाएगी और डोरी भी बन जाएगी कमर में बांधने की। तो बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है गाइस। तो देखिए कितना बढ़िया लुक आ रहा है गाइस। तो ऐसे भी बहुत सारे ड्रेस मैंने बनाए हैं, आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अब हम कैप बनाएंगे, पगड़ी बनाएंगे, पाग बनाएंगे। बस सिंपल सा हमें रिबन का यूज़ करके रिबन के बीच में हमें कपड़े को रखना है और यहाँ पे टिच कर लेना है।
तो ये हमारी बेस की स्ट्रिप बन के रेडी है। अब हम इस तरह से सेट करके मोड़ेंगे। मैंने दो उंगली का नाप लिया है, फिर भी समझ में ना आए तो आप बाल गोपाल जी का इस तरह से सिर का नाप ले लीजिए, ताकि आपको पाग बनाने में आसानी रहे। और जो एक्स्ट्रा है इसको इस तरह से मोड़ना है, पहले कट करना है फिर मोड़ना है। तो ये हमारा आसानी से पाग बन के रेडी हो जाएगी, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है गाइस। तो देखिए गाइस, ये हमारी पाग बन के रेडी है। अब हम चोली बनाएंगे तो इसकी लंबाई बारह इंच और चौड़ाई इसकी ढाई इंच है। इस तरह से तिरसा है वो मैंने काट लिया है। अब इसको भी हम सिंगल फोल्ड करेंगे और रिबन के बीच में इसको रखेंगे और यहाँ पे टिच कर लेंगे। जैसे हमने पाग में बनाया ना स्ट्रिप, वैसे ही स्ट्रिप हमें इस चोली की भी बनानी है। बहुत ही इजी तरीका है गाइस और आसानी से हम घर पर ही बना सकते हैं। तो देखिए गाइस, ये हमारी टीच हो गई है। अब हम इसको इस तरह से मोड़ेंगे, दोनों किनारों को मिलाकर यहाँ पे टीच कर लेंगे। तो ये हमारी टीच हो गई है और बीच में से मैंने कट कर लिया है। आप चाहो तो बिना कट करके भी रख सकते हैं। तो दोनों किनारों पर मैंने इस तरह से सिंगल फोल्ड करके टीच कर लिया है। आप चाहो चोली को अलग से भी रख सकते हो या तो घेरे का इस तरह से सेंटर निकाल कर बीच में टीच करके अटैच कर दीजिए। तो ये हमारा प्यारा सा ड्रेस बन के रेडी है। गाइस, वीडियो पसंद आए तो मित्रों में ज़रूर शेयर करना। राधे राधे, हरे कृष्ण।